नमस्कार, मैं SHAMBHU KUMAR SINGH और आप देख रहे हैं National Dastak. अब मैं वीडियो बनाना बंद कर दूंगा। आप पूछेंगे क्यों? तो इसलिए कि एक समाज के तौर पे, एक SC ST OBC MINORITY के तौर पे हम लोग नपुंसक हो गए हैं, डरपोक हैं। हमें जाहिल पहले रखा गया, पढ़ने लिखने पहले नहीं दिया गया, गरीब लाचार बेबस रखा गया। और यह साफ है कि बाबा साहेब फूले पेरियार अंबेडकर तमाम प्रयासों के बाद हम सब लोग आज के डेट में भारत में बहुजन समाज का एक बड़ा तबका जो पढ़ा लिखा है, नौकरी में है, जो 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 ब्यूरोक्रेसी में है, बिजनेस में है, हम सब के सब डरपोक, लाचार, बेबस और सबसे ज्यादा नपुंसक हैं। मैं अगर पेरियार ललई सिंह यादव के शब्दों में कहूं तो हम पिछड़ा नहीं, हिजरे समाज के प्रतिनिधित्व है। आप पूछेंगे ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं, इसकी वजह है देवाजी महेश्वरी BAMCEF के एडवोकेट थे, BAMCEF के कार्यकर्ता थे, एडवोकेट थे, उनको GUJRAT में सरेआम मार दिया जाता है। JIGNEsh MEVANI ने ट्वीट किया है कि हम GUJRAT बंद करेंगे। BAMCEF ने कहा है कि हत्यारों को पकड़ा जाए या हम बंद करेंगे, लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं रहा है। और यह सिर्फ देवाजी महेश्वरी का मामला नहीं है जिनको मार दिया गया। कल मुझे घर में घुसकर मार दिया जाएगा और आप तब भी अपने अपने घरों में बैठे रहेंगे, तो आपकी लड़ाई कौन लड़ने आएगा? प्रशांत कनौजिया जेल में है, आपकी तरफ से उफ नहीं उठा रही। आप सब नपुंसक लोग, हम लोग टीवी अखबार देख के हमें यह चिंता रहती है कि सुशांत सिंह का क्या हुआ, दीपिका पादुकोण का क्या हुआ, कंगना रनौत का क्या हुआ। हम सब नपुंसक लोग हैं। आज क्रांति कुमार ने ठीक लिखा है कि हम इतने नपुंसक हैं कि आरएसएस के इशारे पर हम नाचते हैं। आरएसएस नहीं चाहते इस देश में किसी भी तरह का धार्मिक कर्मकांड बंद हो। हम लोग संत शिरोमणि रविदास महाराज की मैं भी इज्जत करता हूं, हम लोग उनके मंदिर के लिए बचाने के लिए सड़कों पर आए, लेकिन हमारी बहन बेटियों को मारा जा रहा है, रेप किया जा रहा है। हाथरस में एक वाल्मीकि समाज की बेटी के साथ रेप हुआ, उसका जीभ काट लिया गया, रीढ़ की हड्डी तोड़ दी गई। पायल तडवी याद है आप लोगों को, मरने के लिए मजबूर किया गया। रोहित वेमुला याद है आप लोगों को, मरने के लिए मजबूर किया गया। ये सब मैं पिछले चार साल की बात बता रहा हूं, जब से मैं National Dastak में काम कर रहा हूं। प्रशांत कनौजिया जेल में, आपको याद है देवाजी महेश्वरी की हत्या कर दी गई सरेआम। पता ये हिम्मत कहां से मिलती है? जिस दिन इस देश का SC ST OBC MINORITY का आदमी सड़कों पर खड़ा हो जाएगा ना, खड़ा होना सीख जाएगा ना, उस दिन इन तमाम हत्यारों की औकात पता चल जाएगी। लेकिन मैं रोज मिलता हूं, मैं पिछले चार साल से हजारों SC ST OBC MINORITY के अधिकारी, कर्मचारी, जज, ब्यूरोक्रेट्स, बिजनेसमैन सबसे मिलता हूं। ये सब के सब डरपोक लोग हैं। इनके 135 सांसद, SC ST OBC MINORITY के टोटल मिला के करीब 250-200 सांसद, ये सब के सब डरपोक लोग हैं, लाचार लोग हैं। इसमें मुसलमानों को भी शामिल कर लीजिए। सिर्फ सिख कौम ऐसा है जो अपने लोगों के लिए खड़ा होना जानता है, नहीं तो चाहे वो क्रिश्चियन हो, चाहे वो एससी हो, चाहे एसटी हो, चाहे ओबीसी हो, चाहे इसका मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो, चाहे इसका मंत्री हो, चाहे इसका ब्यूरोक्रेट्स हो, चाहे इसका अधिकारी हो। मैं फिर कह रहा हूं, आज आप लोगों को लगता है ना कि आप सेफ हैं, आप सेफ नहीं हैं, आपको भी मारा जाएगा, आपके बच्चे का जाति पीछा नहीं छोड़ेगा। आज आप आईएएस हैं ना, आज आप आईपीएस हैं ना, आज आप एमपी एमएलए हैं ना, जरूरी नहीं कि कल आपका बच्चा भी एमएलए एमपी रहे। अरे लालू यादव दो बार के मुख्यमंत्री, वो जेल में है ना, आपके साथ ये किया जाएगा क्योंकि आप सड़क पर खड़ा होना नहीं जानते हैं, संविधान को नहीं मानते हैं, आप संविधान की ताकत को नहीं पहचानते हैं, आप प्रोटेस्ट करना नहीं जानते हैं। आप सोचिए, दिन दहाड़े हत्या कर दी जा रही है, आपके युवा पत्रकार को जेल में डाल दिया जा रहा है। मुझे रोज हजारों धमकियां मिलती हैं। क्या मजाक है ये, क्या तमाशा है ये। मैं क्यों बनाऊंगा वीडियो? मैं कल से अपने घर बैठ जाऊंगा, मैं भी मजदूरी करूंगा और मैं भी अपना बीवी बच्चों का पेट पालूंगा। यही चाह करते हैं ना आप लोग घरों में बैठ के। अरे कुत्ता भी अपना पेट पाल लेता है, लेकिन सबसे बड़ी लड़ाई होती है सम्मान की। बाबा साहब ने कहा था नथिंग इज डिसग्रेसफुल। ये डॉक्टर प्रोफेसर रतन लाल के यहां ये, ये प्लेट लगा हुआ है, nothing is disgraceful rather than dignity. कुछ भी इस दुनिया में कुछ भी अ, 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 अच्छा नहीं है अगर आपकी डिग्निटी हर्ट होती है तो। कब तक आपके लिए काम करने वाले लोगों को मारा जाता रहेगा? और आप, अगर आपको लगता है कि अन्याय खत्म हो गया, आपको बराबर समानता मिल गया, तो हम लोग बात करना बंद कर देंगे। आपको करना कुछ नहीं है, सिर्फ डेमोक्रेटिक तरीके से अपनी बात को उठाना है, आपको सड़कों पर खड़ा होना है। हाथरस में संदीप वाल्मीकि गए हैं, भीम सेना के हैं, तमाम संगठन के लोग गए हैं, उनका शुक्रिया। ऐसे ही आपके साथ होता रहेगा अगर हम लोग अब भी एकजुट नहीं हो। मैं गुस्से में हूं, मैं उबल रहा हूं। क्यों उबल रहा हूं? क्योंकि हमारी जान की कीमत गाजर मूली से भी कम समझते हैं लोग। कहां से आती है इनकी इतनी हिम्मत? मूछ रखने पर राजस्थान में गोली मार दिया जाता है, कहां से आती है इतनी हिम्मत? जिस दिन हम लोगों ने पलटवार नहीं कह रहा हूं मैं, मैं कह रहा हूं जिस दिन हम लोगों ने प्रतिक्रिया देनी शुरू कर दी, जिस दिन हम लोगों ने डेमोक्रेटिक तरीके से सड़कों पर संघर्ष करना शुरू कर दिया, हमारी संख्या इतनी है, हमारे अंदर इतना आत्मबल है, हम लोगों के साथ संविधान है, इनकी पैंट गीली हो जाएगी, लेकिन हम टुकड़ों में बटे हुए समाज हैं, हम जातियों में बटे हुए समाज हैं, हम मजहब में बटे हुए समाज हैं। हम जब तक SC ST OBC minority बहुजन नहीं बनेंगे, जो मान्यवर कांसी राम साहब का, जो बाबा साहब का सपना था, तब तक कभी वाल्मीकि, कभी कुर्मी, कभी कोयरी, कभी कुशवाहा, ऐसा मत समझिए। आज ही मैं पिंकी सरैया ने खबर की है, एक वैश्य ने एक दलित की हत्या की थी, अब एक नायडू ने वैश्य की हत्या कर दी है। यही हो रहा है। जो यादव, जो राजभर, जो इस ओबीसी कहर बन के दलितों पर टूटते हैं, उन्हीं जनरल कैटेगरी के लोग उन पर कहर बन के टूटते हैं। गाजीपुर का एक वीडियो चल रहा है, किस तरह से यादवों को दौड़ा दौड़ा के मारा है। देखा आपने पटना में किस तरह से पूर्व विधायक को बीजेपी के गुंडों ने दौड़ा दौड़ा कर लाठी डंडे से मारा। अरे आपके साथ होगा ये। आ, आ, ओबीसी को लड़ाते हैं किससे? एससी एसटी से। एससी को लड़ाते हैं अपने ही लोगों से, और बाद में सबको हमला करता है और गोली मार दी जाती है। और जो हमारे जैसे लोग हैं, जो देवाजी महेश्वरी जैसे लोग हैं, जो प्रशांत कनौजिया जैसे लोग हैं, जो रोहित वेमुला थे, जो पायल तडवी है, जो अभी गौतम थी जिसको गला रेत के मार दिया गया, जो डिग्री कर रही थी, मैं इस देश के तमाम SC ST OBC minority के सांसदों से कहना चाहता हूं कि वो दिन दूर नहीं जब आपके बच्चे को भी जाति का शिकार होना पड़ेगा। अरे तुम सांसद बन जाते हो चार चार बार, तभी सोशल जस्टिस मंत्री रहते हो, तुम्हारी औकात नहीं कि फाइनेंस मिनिस्टर बना है, तुमको प्रधानमंत्री नहीं बनने दिया जाएगा। सवर्णों की लीडरशिप में जिस दिन इस देश के बहुजनों ने ठान लिया, उस दिन उसका अपना सीएम अपना पीएम होगा, उसको अपने दल चुनने पड़ेंगे। बिहार में चुनाव है, ये करना पड़ेगा आपको, नहीं तो आपके मारे जाते रहेंगे। हम लोग कब जगेंगे? गुस्सा है मेरे अंदर, उबल रहा हूं मैं। आप सोचिए क्या हो रहा है। हमारे लोगों को सरेआम गोली मार दी जाती है। कोई कैसे समाज के लिए काम करेगा? कोई कैसे सोचिए, बहुजन आंदोलन में पैसा नहीं है, संसाधन नहीं है, कम्युनिकेशन नहीं है, टीवी अखबार नहीं है, जिंदगी खप जाती है, उसके बाद क्यों काम करते हैं हम? हम पे बैक टू सोसाइटी के लिए काम करते हैं। हम ये सोचकर काम करते हैं कि आज हमारे तन पर कपड़ा है तो वो बाबा साहब की वजह से है, और जो बाबा साहब ने रास्ता बताया था हम उस रास्ते पर चलते हैं। आज चाहे एससी एसटी आंदोलन था, हमारे तेरह जवान ग्यारह जवान शहीद हुए, हमने उनको भुला दिया, हमने रोहित वेमुला को भुला दिया, हमने पायल तडवी को भुला दिया, हमने गौतम को भुला दिया। कल आपके भी बच्चे मारे जाएंगे और वो भी भुला दिए जाएंगे। मैं भी मार दिया जाऊंगा, मैं भी भुला दिया जाऊंगा। लेकिन मैं फिर कह रहा हूं, उन तमाम SC ST OBC minority के लोगों से, उन तमाम अल्पसंख्यक समुदाय के लोगों से कि जिंदगी में एक बात गांठ बांध लो, जलालत की जिंदगी से सम्मान की मौत ज्यादा शानदार होती है। रोहित वेमुला जब तक मानव रहेगा याद किए जाएंगे, फूले पेरियार अंबेडकर की तरह याद किए जाएंगे, पायल तडवी याद की जाएगी, देवाजी महेश्वरी याद किए जाएंगे। लेकिन तुम सब आए हो, पैदा हुए, खाओगे, कमाओगे, ऑफिस से घर, घर से ऑफिस, ऑफिस से घर, घर से ऑफिस, और कोई तुमको जानने वाला नहीं होगा। इसलिए अपने समाज को बचाओ। सोचो, अमेरिका में उन्नीस सौ सड़सठ तक, उन्नीस सौ सड़सठ तक इसी तरह से अश्वेतों की लिंचिंग होती थी, मारा जाता था। वहां अधिकार मिले, उन्होंने अपने अधिकार को अपनाया और आज वो राष्ट्रपति तक बनते हैं। उनका बैंक है, फिल्म इंडस्ट्री है। खड़ा होना सीखो अपने लोगों के साथ। सोचो, दो साधु मर जाते हैं, किस तरह से तांडव होता है, आपका क्या हाल कर दिया गया है। आपके लोगों को, आपके सोशल कार्यकर्ताओं को मार दिया जाता है, क्योंकि हम नपुंसक समाज है, हम हिजरा समाज हैं, हमको पढ़ने लिखने नहीं दिया गया, लाचार बेबस किया गया। लेकिन आज कम से कम 10 से 20 करोड़ SC ST OBC MINORITY के लोग पढ़े लिखे और समझदार भी हैं, लेकिन अपने अपने हम घरों में बैठे हुए हैं, क्योंकि हम सड़कों पर उतरना नहीं चाहते। हमको लगता है कि हमारी बारी नहीं आएगी। जाति ऐसे पीछा नहीं छोड़ती है, बारी तो तुम्हारी भी आएगी, कल शंभू की भी आएगी, प्रशांत कनौजिया की भी आई है। इसी तरह से अगर हम सड़कों पर नहीं उतरना सीखे, अपने हक अधिकार के लिए नहीं सचेत हुए, तो हम बारी बारी से मार दिए जाएंगे। फर्क इतना होगा कि मेरी मौत देवाजी महेश्वरी की मौत की तरह, प्रशांत कनौजिया के जेल जाने की तरह लोग याद करेंगे और तुम्हारी मौत को तुम्हारे परिवार के अलावा कोई जान भी नहीं पाएगा। इसलिए मैं कहता हूं कि जलालत की जिंदगी से अच्छा होता है सम्मान की मौत। और ये अपनाओ, सीखो, सिख समुदाय से सीखो। जब उनके साथ इन्हीं लोगों ने जो आज SC ST OBC MINORITY को मार रहे हैं, पार्टी कोई हो, सबसे ज्यादा डंडा चलाने वाले मनुवादी जातिवादी लोग होते हैं। सिखों पर जब नरसंहार हुआ, सिख समुदाय यूनाइट है, और अब कोई है उनके साथ आंख से आंख मिलाने वाला? जिस दिन इस देश का SC ST OBC MINORITY के लोग एकजुट नहीं होंगे, आप ऐसे ही महाराज की तरह मारे जाते रहेंगे, महेश्वरी जी की तरह, और आपके समाज में अब कोई आंदोलनकारी पैदा नहीं होगा, क्योंकि आप उसको मरने के लिए छोड़ देते हैं, आप खड़ा नहीं होते हैं। आप ताकत दिखाइए, जिस तरह से एससी एसटी एक्ट के लिए दिखाया था, जिस तरह से आपने मंदिर बनाने के लिए रविदास जी महाराज के मंदिर के लिए आया था। आरएसएस चाहती है कि आप मंदिर बने, आरएसएस चाहती है कि आप कर्मकांड में रहे, आरएसएस नहीं चाहती है कि आपके तरफ फूले पेरियार अंबेडकर की तरह आपके समाज में कोई पैदा हो जो आंदोलन चलाए। देवाजी महेश्वरी BAMCEF से जुड़े थे और बहुजन आंदोलन चला रहे थे, घर घर जाकर लोगों को अपने हक, हक अधिकार की बात कर रहे थे, इसलिए उनको मार दिया गया। मैं फिर कह रहा हूं, ऐ बहुजन समाज के लोगों, इससे पहले कि तुम फिर से गुलाम हो जाओ, तुम मजबूर और लाचार हो जाओ, जातिवाद के खिलाफ खड़ा होना सीखो। मैं जाट, गुर्जर, पटेल समुदाय के लोगों से कहना चाहता हूं, मुस्लिम समुदाय के लोगों से कहना चाहता हूं, क्रिश्चियन समुदाय के लोगों से कहना चाहता हूं, सिख समुदाय के लोगों से कहना चाहता हूं, ये सिर्फ 10% जातिवादी, मनुवादी और ब्राह्मणवादी लोग हैं जो इस देश को टुकड़ों में बांटे हुए हैं, जातियों में बांटे हुए हैं, मजहब में बांटे हुए हैं, और बारी बारी से कभी गोधरा करते हैं, कभी सिख करते हैं, कभी ये भागलपुर दंगा करते हैं, आपको जाति के नाम पर और मजहब के नाम पर लड़ाते हैं। और यही आरएसएस और बीजेपी के आज समर्थक बने हैं, जो सत्ता में है उनके समर्थक बने हुए हैं। देवाजी महाराज, देवाजी देवाजी महेश्वरी के न्याय दिलाने के लिए देखते हैं GUJRAT में क्या हो सकता है। लेकिन मैं बहुजन समाज के लोगों से अपील करता हूं, आप आज भले नौकरी में है, चाकरी में है, बिजनेस में है, पढ़ाई स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में है, अगर आपने बोलना नहीं सीखा, आपने विरोध करना नहीं सीखा, तो पीढ़ी दर पीढ़ी आपके लोग मारे जाते रहेंगे। आज हमारी बारी है, कल आपकी भी बारी आएगी। मैं इस देश के SC ST OBC MINORITY के सांसदों से कहना चाहता हूं कि अगर आप सड़कों पर नहीं आए तो कल आपके बच्चे को भी मारा जाएगा, आपका भी सामान रौंदा जाता है। अपने आत्मा पर हाथ रख के बताओ, तुम्हारे लिए सांसद बन जाना आसान है, लेकिन एक सांसद का सम्मान पा लेना कितना मुश्किल है, जो राजेंद्र प्रसाद सिंह कहते हैं। SC ST OBC MINORITY के लिए नौकरी पा लेना आसान है, लेकिन सम्मान से नौकरी करना कितना मुश्किल है, ये आप अपने कलेजे पर हाथ रख के देखो तब पता चलेगा। मैं इसलिए कहता हूं कि मेरी जिंदगी जो है वो जलालत की जिंदगी नहीं चाहिए मुझे, मुझे सम्मान की मौत चाहिए। और इसलिए मेरी जब तक सांसें चलेंगी मैं अपने हक अधिकार की, इस देश की संप्रभुता, संविधान की बात करता रहूंगा। जिस तरह से देवाजी महेश्वरी को मारा गया है, अगर हमारा समाज नहीं खड़ा होता है, जिस तरह से राहुल तडवी, पायल तडवी, रोहित वेमुला, प्रशांत कनौजिया को जेल में डाला गया है, रोज हत्याएं हो रही है, ये चलता रहेगा, क्योंकि हम एक नपुंसक समाज के तौर पे हैं, हम अपने हक अधिकार नहीं जानते हैं। और जिस दिन इस देश का बहुजन समाज से सड़क पर खड़ा होना सीख गया, अपने अपने घरों से बाहर निकलना सीख गया, उस दिन ये जो जातिवादी, ब्राह्मणवादी, मनुवादी लोग हैं, इनकी चूलें हिल जाएंगी और इस सत्ता आपके पास होगा। अफ्रीका में आज किसी भी देश में, किसी भी अफ्रीकन में कोई गोरा राष्ट्रपति प्रधानमंत्री नहीं है, वो सब अश्वेत हैं, क्योंकि उन्होंने आंदोलन को समझा, उन्होंने मार्टिन लूथर और नेल्सन मंडेला को समझा। आपको समझना पड़ेगा, आपको रॉबर्ट मुगाबे को समझना पड़ेगा, आपको अपने आंदोलन को समझना पड़ेगा, नहीं तो आप मारे जाएंगे। बिहार चुनाव है, मीडिया ने खेल शुरू कर दिया है, एनडीए जीतेगी, बीजेपी जीतेगी, इसको बोलते हैं ब्लोअर की हवा। नीतीश कुमार जब आरजेडी के साथ चुनाव लड़ रहे थे तो ऐसे ही हवा बना रहे थे कि मोदी जी जीतेंगे, नीतीश कुमार रोज हवा पास करते थे। जब तक TEJSWI YADV हो, पप्पू यादव हो, उपेंद्र कुशवाहा, ये लोग अपने आप में सामर्थ्य नहीं लाएंगे, हवा बनाना, हवा को पंचर नहीं करेंगे, इनके साथ भी यही होगा। उस पर एक अलग से भी बात करूंगा और कहां कहां पिटाई हो रही जाति के आधार पर उस पर भी बात करूंगा। लेकिन जिस तरह से देवाजी महेश्वरी की हत्या हुई है GUJRAT में, अगर आप खड़े नहीं हुए तो आपकी बारी अगली है, आप लोग अपनी प्रतिक्रिया दीजिए। मेरे किसी बात से आपको ठेस पहुंचा हो तो मैं चाहता हूं कि आपको ठेस पहुंचे, क्योंकि जब तक आपको ठेस नहीं पहुंचेगी आप जगने वाले नहीं हैं। न जाने कितना अंबेडकर चाहिए आपको, कितना फूले पेरियार चाहिए, कितने लोग की बलि लेंगे, कितने कांसीराम चाहिए, कितना रोहित वेमुला चाहिए आपको। आपके बच्चे को मारा जा रहा है स्कूल में, कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, सड़कों पर। हम सामाजिक आंदोलन नहीं कर सकते, हम सड़कों पर नहीं उतर सकते और हम नपुंसक की तरह देख नहीं सकते। हम इस अन्याय के खिलाफ लड़ेंगे। फर्क इतना होगा कि तुम्हारी जिंदगी जहालत वाली होगी, हमारी मौत सम्मान वाली होगी। मैं इसलिए बार बार कहता हूं कि मुझे जलालत की जिंदगी नहीं, सम्मान का, सम्मान की मौत चाहिए। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया है? देवाजी को जिस तरह से हत्या की गई है, पूरा GUJRAT, पूरा देश हमें खड़ा होना चाहिए। SOCIAL MEDIA पर स्ट्रॉन्ग कीजिए, वीडियो डालिए, अपनी प्रतिक्रिया दीजिए और इस अत्याचार और इस हत्या के खिलाफ खड़े होइए, नहीं तो सब बारी बारी से मार दिए जाएंगे। आप लोग की क्या प्रतिक्रिया, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।